श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो एक कहते ना एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाने की कोशिश करेंगे। अगर आप कोई फैक्ट्री के ओनर हो, आपकी कोई इंडस्ट्रीज है और बहुत मेहनत करने के बावजूद आप उस फैक्ट्री को अच्छी तरह रनअप नहीं कर पा रहे, उस फैक्ट्री की जो वार्षिक प्रॉफिट है यानी एनुअल प्रॉफिट को गेन एंड प्रॉफिट यानी उसकी मुनाफे में नहीं कन्वर्ट पा रहे, दिन रात मेहनत कर रहे हो पर फैक्ट्री अच्छी नहीं चला पा रहे, तो यहाँ पे हम तो ऐसा ही कहेंगे कि यहाँ पे गलती आपकी है। अब आपको ये बात सोच के सुन के भी ऐसा लगेगा कि भाई इसमें हमारी क्या गलती, फैक्ट्री के अंदर हम एकदम ऑनेस्टली काम कर रहे हैं, प्रोडक्ट अच्छा दे रहा है, तो भी हमारी फैक्ट्री में प्रॉफिट नहीं हो रहा, तो उसमें हमारी क्या गलती? क्योंकि आपने खाली एक ही तरफ ध्यान रखा है, ओनली फॉर हार्ड वर्क, कभी स्मार्ट वर्क के बारे में सोचा ही नहीं है। क्योंकि आपकी जो फैक्ट्री है ना, वहाँ पे कौन है, लेबर काम कर रहे हैं, तो उसके अंतर्गत आके उसकी ओरा में कनेक्ट होके आपका भी जो माइंड थॉट है ना, हार्ड वर्क की तरफ चला गया है। आज आप देखिए इस शहर के अंदर और या इस वर्ल्ड के अंदर तो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, वो क्यों स्मार्ट वर्क कर रही है, क्यों उनके प्रॉफिट हो रहे हैं, उनका मुनाफा देखिए, उनका टर्नओवर देखिए, हजारों करोड़ों रुपए में हो रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें यह आपको हमारे हिंदू धर्म शास्त्र के जो वास्तुशास्त्र है उसके हिसाब से यहाँ पे कुछ गाइडेंस देंगे। आपको ये वीडियो को लेफ्ट नहीं करना, इस वीडियो को खास अंत तक देखना है। ये 4-5 एपिसोड की एक श्रृंखला में बनाएंगे। खास करके ये जो मेरा पूरा वीडियो है वो एक फैक्ट्री मालिक, एक इंडस्ट्रीज ओनर के लिए है, जो छोटा बड़ा या बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, जिसकी एक फैक्ट्री है या 10 फैक्ट्री है, छोटा वर्कशॉप है या बड़ा वर्कशॉप है, छोटी छोटी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है या बहुत बड़ी विशालकाय मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, सबको एक ही रूल्स, एक ही रेगुलेशन पे यहाँ पे वर्कआउट होना है। सबको क्या क्या गलती है खुद नोट डाउन करना है। आप आज एक कॉपी भी ले लीजिए साथ में, और यहाँ से मैं आपको कुछ कुछ ऐसी चीज़ें दिखाऊंगा जो चीज़ आपके वहाँ पे गलत है, यानी आपके स्मार्ट वर्क में आपने वो नहीं समझ पाए कि ये गलती की वजह से मेरी फैक्ट्री नहीं चल रही। यानी ये आज मैं आपको जगाने की, समझाने की कोशिश करूंगा। कहीं मैं यहाँ पे सच भी साबित होऊंगा और कहीं आप भी समझ सकेंगे कि हाँ ये प्रॉब्लम्स है इसलिए मेरी फैक्ट्री नहीं चल रही। तो आज ये मिलजुल के वीडियो को हम देखेंगे, समझेंगे और आपको शेयर कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम फैक्ट्री की बात करते हैं। तो आप नोट डाउन कर लीजिए एक कॉपी पेन लेके कि अगर आपकी फैक्ट्री है तो वहां पे द्वार कहाँ पे होना चाहिए। फर्स्ट द्वार, अगर आपका द्वार गलत है तो समझो फैक्ट्री में प्रॉब्लम्स है, यानी आपकी फैक्ट्री मेहनत करने के बाद नहीं चल रही। तो सबसे पहले हम ऐसा नहीं कहेंगे कि यही द्वार चाहिए, हम चारों द्वार की बात करेंगे कि चारों दिशा में जिस जिसकी ओनर है उनकी फैक्ट्री है तो वो द्वार ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नॉर्थ दिशा में। अगर आपकी फैक्ट्री है तो आपको नॉर्थ 0 डिग्री यानी 360 डिग्री नॉर्थ में ही द्वार बनाना है। अगर आपका द्वार थोड़ा भी आगे पीछे है तो वास्तु के अंदर हम ऐसा कहेंगे कि ये आपकी गलती है। यानी आपको अगर नॉर्थ फेसिंग आपकी फैक्ट्री है तो आपका जो मुख्य द्वार है, मेन एंट्रेंस का द्वार, वो नॉर्थ में ही रहेगा। वहां से आपको आना जाना है, आपके लेबर वहां से आना जाना करेंगे, आप खुद वहां से एंटर होंगे। बट आपका NNE में द्वार है तो भी हम कहेंगे चलो चल जाएगा, थोड़ा नॉर्थ के लेफ्ट एंड राइट द्वार हम कुछ नहीं कहेंगे कि ये गलत नहीं है। अगर आपका नॉर्थ ईस्ट में द्वार है तो इसको हम गलत कहेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से देख लीजिए, नॉर्थ फेसिंग फैक्ट्री के अंदर आप लिखना खास कि आपका जो द्वार है वो नॉर्थ में होना चाहिए, NNE में होना चाहिए, नॉर्थ ईस्ट में नहीं होना चाहिए और NNW में भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि वहां पे द्वार होगा तो वहां पे भी हम आपको समझाएंगे कि आपको किस तरह से वो द्वार डिस्टर्ब करेगा, क्योंकि ये बहुत बड़ी सीरीज बनने वाली है, छोटी छोटी बात यहाँ पे क्लियर होगी। अब आपको अगर एक द्वार और एक द्वार चाहिए जहां से मटेरियल लाना है, यानी मटेरियल को डिस्पैच करना है, ओके, आपका मटेरियल उसी द्वार से अगर आएगा और डिस्पैच होगा तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसके लिए हम नॉर्थ वेस्ट यानी नॉर्थ वेस्ट में कहेंगे कि आप वहां पे एक दूसरा द्वार बना दीजिए कि वहां से मटेरियल आ रहा है और मटेरियल जा रहा है। अगर वो द्वार नहीं है तो उसकी भी हम लास्ट में चर्चा करेंगे कि वहां पे द्वार कैसे रीओपन यानी वर्चुअल एंट्री कैसे क्रिएट की जाती है। पर आपके नॉर्थ वेस्ट में अगर द्वार है एक तो बेटर रिजल्ट देगा, वहां से आप डिस्पैच करिए और नॉर्थ और NNE में आप एंटर आउट एंटर करिए। ओके, अब यहाँ पे आपको क्लियर एक बात और बता देते हैं, अगर ये नॉर्थ फेसिंग फैक्ट्री है तो इस तरह से आपने द्वार दे दिया। अब यही चीज हम बात करेंगे ईस्ट फेसिंग। अगर आपकी ईस्ट फेसिंग फैक्ट्री है तो फ्रेंड्स ईस्ट फेसिंग फैक्ट्री के अंदर आपको द्वार कहाँ कहाँ पे रखना है, तो आपको ईस्ट में द्वार रखना है और थोड़ा बहुत ENE में द्वार आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ENE और ईस्ट के अंदर आप द्वार रख सकते हो, बेस्ट रिजल्ट देगा। और एक द्वार आपको नॉर्थ वेस्ट में भी चाहिए मटेरियल डिस्पैच करने के लिए। बट ईस्ट फेसिंग अगर आपकी फैक्ट्री है और यहाँ पे किसी और का एरिया है तो आप कैसे यहाँ से द्वार देंगे नॉर्थ वेस्ट में, कंफ्यूजन है। तो आपको क्या करना है, फैक्ट्री के अंदर एक पावरफुल नियम है, जिस फैक्ट्री के अंदर नॉर्थ वेस्ट में से मटेरियल डिस्पैच होता है तो वो फैक्ट्री बहुत बड़ा मुनाफा करती है। हमारा मुनाफा, हमारा प्रॉफिट का रेशियो इसीलिए घट रहा है कि आपके पास नॉर्थ वेस्ट की एक ओपनिंग एंट्री नहीं है। तो आपको यहाँ पे एक रेमेडी करनी है, यहाँ पे एक वर्चुअल एंट्री, एक 3D remedy आती है वो यहाँ पे आपको लगानी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका कंफ्यूजन होगा कि सर हमारी फैक्ट्री ईस्ट फेसिंग है, जो हमने आपको बताया, ओके, कि ईस्ट फेसिंग में हमारी फैक्ट्री है, बट हमारा जो ये नॉर्थ बिल्कुल ब्लॉक है, यानी हमारा जो रास्ता है वो पूर्व दिशा की तरफ है, नॉर्थ में और किसी की फैक्ट्री है, तो हमने हमारा मुख्य द्वार ईस्ट का दे दिया, बट आपका जो कहना डिस्पैच करने के लिए जो ज्यादा मुनाफा चाहिए उसका जो द्वार हमारे कहने के हिसाब से कहाँ पे चाहिए, नॉर्थ वेस्ट में, जो नहीं है, तो अब हम वहां पे क्या उपाय करें। तो अगर आप वहां पे आपकी वहां पे स्वच्छ जगह है, यानी वहां पे और कोई एंटी एक्टिविटी नहीं है, जैसे नॉर्थ वेस्ट में टॉयलेट नहीं है, वहां पे कोई कहते हैं ना कुछ ऐसी चीजें नहीं है, और वहां पे आपको एक सिंपली वॉल मिल रही है, या फिर किसी कंसल्टेंट से आप मिल भी सकते हो कि भाई हमें इस नॉर्थ वेस्ट में वर्चुअल एंट्री ओपनिंग करनी है, तो यहाँ की जो क्वालिटी है, यहाँ की फ्रीक्वेंसी है, it is okay. अगर वो फ्रीक्वेंसी it is okay, तो ये एक द्वार वर्चुअल एंट्री फॉर्चून द्वार, भाग्य का द्वार, वहां पे आप ओपन कर सकते हो। अगर इस प्लेट को आप नॉर्थ वेस्ट में लगा देंगे, यानी आपके डिस्पैच होने वाली जगह का द्वार ओपन हो जाएगा, तो इससे आपको बहुत ही बेहतरीन फायदा होगा, यानी आपका बिजनेस भी अच्छा चलेगा, बिजनेस में कोई रुकावट होगी वो भी प्रॉब्लम्स हो जाएगी, सोल्व हो जाएगी, और आपके मुनाफा बढ़ जाएगा। अब इसी बात को हम यहाँ पे और तरह से समझने की कोशिश करेंगे। अगर आपका द्वार नॉर्थ ईस्ट में है तो हमें क्या करना है, हमने तो कहा है कि नॉर्थ में द्वार चाहिए, हमने तो कहा है NNE में द्वार चाहिए, या फिर नॉर्थ वेस्ट में भी हम द्वार कहा है कि ले सकते हैं। तो जब जब कहीं आपकी नॉर्थ ईस्ट में अगर द्वार आ रहा है तो आप उस द्वार को ब्लॉक कीजिए वहां के कलर के माध्यम के द्वारा, टेप लगा के, या फिर ऐसा एक हमारे पास ब्रास का कस्टमाइज बूस्टर आता है, डोर एंट्रेंस बूस्टर, ये ब्रास का आता है। इस तरह से एक ब्रास का ये कॉपर कंटेन है, बट आपको ब्रास का मिलेगा। इस तरह से ये डोर बूस्टर वहां पे यूज करना है नॉर्थ ईस्ट में अगर आपकी एंट्री है तो। देखिए यहाँ पे स्मार्ट वर्क इस तरह से क्रिएट करना है। काम तो वही है, फैक्ट्री भी वही है, प्रोडक्शन भी वही है, गलती कहाँ आ रही है? मैंने नहीं ओनर चेंज किया, नहीं ओनर को ऐसा बोला कि 2 घंटा ज्यादा काम कीजिए, आप ज्यादा सस्ता मटेरियल बेचिए, आप वहां पे ज्यादा मशीनरी लेके आइए। आपको कुछ चेंजेस नहीं करना, खाली आपको चेंजेस करना है आपके वहां के वास्तु में, और बिना तोड़फोड़। अगर एंट्रेंस गलत है तो ये बूस्टर लगा दीजिए, ये आपको कॉपर में भी प्राप्त होंगे, ब्रास में भी प्राप्त होंगे, पर ये कॉपर का जोन, ब्रास का जोन आ रहा है, इसलिए हम ब्रास को यहाँ पे यूज करेंगे। तो ये एंट्रेंस पे लगा दिया और वापिस नॉर्थ के अंदर हमने ये फॉर्च्यून एंट्री ओपन कर दी।
यानी नॉर्थ की जो दीवार है वहां पे ये प्लेट लगा दीजिए कि यहाँ पे द्वार है ये समझ के। NNW में ओपनिंग करनी है तो NNW में ओपनिंग करवा दीजिए और NNE में ओपनिंग करनी है तो NNE में ओपनिंग करवा दीजिए। तो इसकी सहायता से बिना तोड़फोड़ आपकी फैक्ट्री आप बना रहे हो तो उस पहले से प्लानिंग कर लीजिए कि हम द्वार यहाँ पे चाहिए, नहीं ले पा रहे तो ये लगा देंगे, अगर द्वार खुल रहा है तो बेस्ट है। इसी तरह ईस्ट के अंदर नॉर्थ वेस्ट की एंट्री मिल गई, ईस्ट की एंट्री ऑलरेडी है, ESC में एंट्री नहीं बनानी, पर अगर ESC में एंट्री है तो क्या करेंगे, तो वापस बूस्टर से उसको ब्लॉक करेंगे। किस तरह से ब्लॉक करेंगे, हम हमारी कस्टमर केयर से आपको सब कुछ नॉलेज मिल जाएगा। और वहां की एंट्री को ब्लॉक करने के बाद वापस ईस्ट में या ENE में वापस आप फॉर्च्यून एंट्री को ओपन कर दीजिए, चाहे वहां पे हार्ड दीवार हो या वहां पे आने जाने का जगह नहीं है, पर आपके बिजनेस के प्रोग्रेस के लिए आपको वो द्वार किस तरह से कार्यरत करवाना है, किस तरह से वर्चुअल एंट्री का प्रयोग करना है, तो इस तरह से ये स्मार्ट गैजेट के द्वारा, स्मार्ट वर्क के द्वारा हार्ड वर्क में और प्रॉफिट बढ़ा दीजिए। तो इस वीडियो में हम दो जोन यानी नॉर्थ फेसिंग और ईस्ट फेसिंग के बारे में आपको बताया है द्वार का किस तरह से प्रयोग करना है। आगे पूरी श्रृंखला के अंदर द्वार आएंगे, शौचालय आएंगे, आपकी सिटिंग एरिया आएगी, आपकी पेंट्री आएगी, आपके स्टेयरकेस आएंगे, आपके हीटर आएंगे, बहुत कुछ ऐसी आपको नॉलेज प्राप्त होगी आपके बिजनेस के अंतर्गत। तो आप अगर इंडस्ट्रीज वास्तु करवाना चाहते हैं या कोई और कुछ नॉलेज लेना चाहते हैं तो हमारा संपर्क कीजिए। बाकी ये वीडियो को आप लोड कर लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए, एक चेक नोट बना लीजिए, चेक लिस्ट बना लीजिए, पूरी श्रृंखला को अच्छी तरह देखना। अगर आप फैक्ट्री मालिक हो तो ये 2024 में जो आप वीडियो देख रहे हो, आप 25, 26 या 27 यानी 2025, 26, 27 के अंदर आपकी फैक्ट्री का प्रॉफिट भी देख लेना कितना अच्छा होता है यहाँ से जो आपको गाइडेंस प्राप्त होती है। Thank you friends. Har Har Mahadev, Har Har Mahadev, Har Har Mahadev.